यह ठंडी शरद ऋतु की शाम थी जब Baby Sheru और बेबी चित्तू ने शापित जंगल का रहस्य जानने के लिए एक रोमांचक यात्रा पर निकलने का फैसला किया। Baby Sheru ने हमेशा इस काले जंगल के बारे में एक शाप की बातें सुनी थी, लेकिन वह साहसी शेर का बच्चा था और Baby Sheru खुद इस रहस्य को देखना चाहता था। बेबी चित्तू, छोटा तेंदुआ, उसके साथ खड़ा था, उतना ही जिज्ञासु और उत्सुक। जब वे शापित जंगल के किनारे पहुंचे तो Baby Sheru ने बेबी चित्तू की ओर देखा, जो उसकी सभी रोमांचक यात्राओं का साथी था। Baby Sheru को हवा में अजीब सी सन्नाटा महसूस हुआ, लेकिन बेबी चित्तू ने उसे एक दिलासा भरी मुस्कान दी और दोनों ने मिलकर जंगल में कदम रखा। Baby Sheru और बेबी चित्तू ने मिलकर अपनी इस रोमांचक यात्रा की शुरुआत की। जंगल में प्रवेश करते ही Baby Sheru और बेबी चित्तू ने महसूस किया कि तापमान अचानक गिरने लगा और उनके चारों ओर एक रहस्यमयी धुंध फैलने लगी। Baby Sheru को हवा में धीमे धीमे फुसफुसाहटें सुनाई दी और बेबी चित्तू ने अपना छाता कसकर पकड़ लिया। उसके कान हर आवाज पर सावधान थे। Baby Sheru और बेबी चित्तू एक दूसरे को देखकर साहस बटोरते रहे और रहस्य से भरे जंगल के भीतर और गहराई में जाते हुए Baby Sheru ने पेड़ों की छाल पर अजीब निशान देखे जो प्राचीन और पढ़ने में कठिन लग रहे थे। बेबी चित्तू, जो हमेशा चौकस रहता था, ने इन निशानों की ओर इशारा किया। Baby Sheru और बेबी चित्तू ने महसूस किया कि ये निशान शायद उन्हें जंगल के रहस्य की ओर ले जा रहे थे। दोनों ने साहस बटोरकर आगे कदम बढ़ाया। अचानक Baby Sheru और बेबी चित्तू ने झाड़ियों के पीछे से एक सरसराहट की आवाज सुनी। Baby Sheru और बेबी चित्तू दोनों अपनी जगह पर ठिठक गए, आंखें बड़ी हो गईं और कान खड़े हो गए। Baby Sheru पहला था जिसने आगे बढ़कर देखा। उसका दिल जोर से धड़क रहा था, लेकिन उसका साहस अटूट था। बेबी चित्तू उसके ठीक बगल में खड़ा था, किसी भी परिस्थिति का सामना करने के लिए तैयार। Baby Sheru और बेबी चित्तू इस समय वापस लौटने का इरादा नहीं रखते थे। झाड़ियों से एक चमकता हुआ प्राणी निकला जिसकी आंखें अजीब तरीके से चमक रही थीं और अंधेरे में छेद करती हुई प्रतीत हो रही थी। Baby Sheru और बेबी चित्तू दोनों ने एक साथ गहरी सांस ली, लेकिन कोई भी अपनी जगह से हिला नहीं। Baby Sheru ने एक कदम आगे बढ़ाया और बेबी चित्तू से धीरे से कहा, हम इसे एक साथ सामना करेंगे। Baby Sheru और बेबी चित्तू ने खुद को तैयार किया, यह देखने के लिए कि आगे होगा। वह प्राणी बोलने लगा, उसकी आवाज गहरी और पूरे जंगल में गूंजती हुई प्रतीत हो रही थी। उसने Baby Sheru और बेबी चित्तू को बताया कि वे एक शापित भूमि में प्रवेश कर चुके थे और केवल शुद्ध हृदय वाले ही इस शाप को तोड़ सकते थे।
Baby Sheru और बेबी चित्तू ने एक दूसरे की ओर देखा, यह समझते हुए कि यह यात्रा उनके अनुमान से कहीं अधिक खतरनाक थी। लेकिन Baby Sheru और बेबी चित्तू को पता था कि उन्हें साहस दिखाना होगा। शाप को तोड़ने के लिए Baby Sheru और बेबी चित्तू उस प्राणी के निर्देशों का पालन करते हुए जंगल के बीच में एक छिपे हुए पत्थर तक पहुंचे। पत्थर पर प्राचीन चिन्ह बने हुए थे जो हल्की रोशनी में चमक रहे थे। Baby Sheru ने अपने पंजे से पत्थर को छुआ और बेबी चित्तू ने भी ऐसा ही किया। जैसे ही Baby Sheru और बेबी चित्तू ने उसे छुआ, धरती हिलने लगी और एक उज्जवल प्रकाश, वह प्रकाश पूरे जंगल में फैल गया और Baby Sheru और बेबी चित्तू ने देखा कि पेड़ हरे भरे हो गए और शापित जंगल की काली छाया अब लुप्त हो गई। Baby Sheru और बेबी चित्तू ने शाप को तोड़ दिया था। जैसे ही प्रकाश धीमा पड़ा, वह प्राणी अब एक संरक्षक आत्मा की तरह दिखाई देने लगा और उसने Baby Sheru और बेबी चित्तू का धन्यवाद किया। वह प्रकाश पूरे जंगल में फैल गया और Baby Sheru और बेबी चित्तू ने देखा कि पेड़ हरे भरे हो गए और शापित जंगल की काली छाया अब लुप्त हो गई। Baby Sheru और बेबी चित्तू ने शाप को तोड़ दिया था। जैसे ही प्रकाश धीमा पड़ा, वह प्राणी अब एक संरक्षक आत्मा की तरह दिखाई देने लगा और उसने Baby Sheru और बेबी चित्तू का धन्यवाद किया। इस प्रकार Baby Sheru और बेबी चित्तू ने शापित जंगल का रहस्य सुलझा लिया और उसे शाप से मुक्त कर दिया। Baby Sheru और बेबी चित्तू ने यह साबित कर दिया कि साहस और दोस्ती के बल पर कोई भी चुनौती पार की जा सकती है।